नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सभी स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस प्लेटफॉर्म Learn Nursing Concept के इंदर जी हां दोस्तों किसे ने खूब कहा है कि कुछ नहीं होता अपने अतीत और किस्मत को कोशने से अपने हिस्से का दिया खुद को जलाना होता है जब हम अपने हिस्से के दिये की बात करते हैं तो हम सारी चीजे छोड़ते हैं अतीत पर किस्मत पर मेरी किस्मत ऐसी नहीं थी मेरे पास ये नहीं था ऐसा होता है तो मैं ये कर लेता याद रखेगा दोस्तों आपकी सफलता आपके संसादन पर डिपेंड नहीं करती है आपके पास क्या नहीं है, क्या है ये कई माईने नहीं रखता है अगर आपका आपकी success के लिए आपकी life के लिए determination है दाओं पर अगर आपको जबरदस लगा रहे हैं अपनी जो नीद है अपना जो अधेरी है उसको बनाए रखते हैं आपकी जो सपनों के लिए नीद को छोड़ देते हैं तो यकीन मानी ये संसादन कहीं नहीं रुकेंगे कुछ नहीं होते हैं आप वो कुछ कर जाएंगे जो किसी ने सोचा नहीं था उदानर बढ़े पढ़े हैं दुनिया के इंदर जिसके पास कुछ नहीं था यह हम जाने की कोशिश करेंगे देखिए हमारी blood vessels, हमारी body के अंदर जो blood होता है, नॉमली liquid state के अंदर flow करता है, यह जो flow होता है normally, liquid के अंदर क्यों होता है क्या हमने अशा कभी सोचा है ना यह solid क्यों नहीं बनता है यह पाने की जैसे इक क्यों बेहता है इंदर अब को एंजूरी होती है हमको जब चोट लगती है हमारी blood vessels को कोई ट्रॉमा होता है तब क्या होता है वहां के जो normal structure होती है वह को normal fragilie वो होती है वो डिस्टर व जाती है और body avi ब्लड लीक आउट होने लगता है जब वो लीक आउट होता है अगर continuous लीक आउट होगा तो क्या हमारी बॉड़ी से ब्लड खतम नहीं हो जाएगा बिलकुल खतम हो जाएगा जो हमारी बॉड़ी के लिए बहुत जादा हमफूल है उस situation को रोपने के लिए बॉड़ी के special mechanism को follow करती है एक special cascade को follow करती है जिसको अपन कहते है coagulation cascade यह अना clotting mechanism यह अपने आपके अंदर बहुत important mechanism है इस mechanism के अंदर बॉड़ी क्या करती है ब्लड का clot बनाती है thrombus का formation करती है और ब्लड को leakage होने से रोकती है अब इस mechanism के अदर बहुत सारे elements role play करते हैं कुछ proteins होते हैं कुछ factors होते हैं कुछ blood cells होती है और जैसे बहुत सारे mechanism follow करती है जो अपन deeply पढ़ेंगे लेकिन उन में से एक और basic elements होता है वो होता है clotting factor जो उस blood को clot होने में help करता है है यह active होते हैं और blood की clotting mechanism को start करते हैं तो क्या होते है क्लोटिंग फेक्टर है, यह हम आज जाने की कोशिश करते हैं, देखिए, जैसा कि हमने लिखा है blood clotting factor, blood clotting factor जो होते हैं, हमारी body के नदर पूछा जाया क्या होता, तो यह basically एक proteins होते हैं, यह क्या होते हैं, एक proteins होते हैं, blood clotting factor जो होते हैं, यह protein से मिलकर बुने होते हैं, special type के proteins होते हैं, यह क्या करते हैं, हमारी body को clotting का mechanism follow करके clot का formation करते हैं, और bleeding को prevent करते हैं, कब जब हमारी body को injury होती है, देखिए, यह क्या करते हैं, formation of clot, formation of clot या thrombus and when injury अकर, to our body and prevent क्या करते हैं, यह prevent या stop bleeding, हमारी bleeding को रोगते हैं, stop, जब clot का formation हो जाएगा और bleeding stop हो जाएगी, तो blood का जो leakage जते हैं, वो नहीं हो पाएगा, यह normal से simply हमने definition पढ़ी है, coagulation की अपने आपके अंदर scientific definition अलग होती है, वो आपने deeply बात में पढ़ेंगे, जो property होती है, plasma की और उसके अंदर बहुत सारी mechanism follow होती है, यह बहुत ही basic हमने पढ़ा, यह clotting factor के point of view से, अब आपको कोई पूछे कि कितने होता है clotting factors, यह basically numbers के अंदर होते हैं, तो कोई पूछे आपको कि कितने होते है numbers के अंदर, तो यह जो clotting factor होते है numbers के अंदर होते हैं, आपके 13, यह ना, clotting factor आपको पूछे in numbers, या total in number, total in number, तो यह होते हैं आपके 13, कितने होते हैं, 13, और अगर आपको पूछे कि present कितने होते हैं body के अंदर, तो आपका जवाब जाएगा 12, मतलब 12, आपकी body के अंदर total होते हैं 13, और present होते हैं, present होते हैं आपके कितने, 12, मतलब 12 present होते हैं, इसका reason होता है, क्योंकि जब इसका nomenclature नाम अपन पढ़ेंगे, तो जो 6th number का होता होता है, my dear friends, वो आपका absent होता है, आपकी body के अंदर होता ही नहीं है, इसलिए जब total number की बात करेंगे, तो कितना बताएंगे 13, और present की बात करेंगे कि होते कितने तो 12, ऐसा क्यों होता है, क्योंकि 6th number का जो clotting factor होता है, वो क्या होता है आपका absent होता है, तो कई बार exam के अंदर बहुत बार पूछा जाता है कि कौन सा नमर का अपने के नमर की बात करते हैं, इनको जो लिखा जाता है क्लोटन फेक्टर को basically रॉमन्स नमर के अंदर लेका जाता है, हम यहाँ पर लिखने की कोशिश करते हैं, देखिए, फेक्टर फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिप्थ, सिक्स, सेवन, इधर लिखते हैं, 8, 9, 10, 11, 12, 13, तो यह इनके नमर्स होगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 11, 12, 13, अब इनके नाम बहुत इंपोर्टेंट होते हैं, अगर फर्स्ट नमर है तो फर्स्ट पे ही जाएगा, है ना, इसके नमर एक्षेंज कभी नहीं होते हैं, बात करनें, फर्स्ट क्लोटिंग फेक्टर की, तो जो फर्स्ट क्लोटिंग फेक्टर होते हैं, उसका नाम होता है, हमारे फ्रेंज, फिबरी नोजन, उसका क्या नमर है, प्रो थ्रॉंबिन थर्ड जो था है उसको अपन कहते हैं टिस्यूव ट्रॉंबो-प्लास्टी उसको बोलते हैं टिस्यू थ्रॉंबो-प्लास्टीन फोर्थ नम्रका जो होता है उसको बोलते हैं कैल्शियम यह वही कैल्शियम है जो हमारी बोड़ी के तरह आयन का काम भी करता है कैल्शियम एक आयन इंपोर्टेंट आयन है और यहां यह रोल प्ले करेगा आपके ट्रोटिंग फेक्टर का कैल्शियम फूर्थ नमर का होगा calcium का 59 नमर का जो हता है आपका उसको कहते हैं लेबाइल उसको क्या बोलते हैं लेबाइल फैक्टर और मार DR. यह सिक्स नमर कावणिंटी है यह वही फैक्टर होता है जो absent होता है इसने जो है nur कम की ईंक इनक और कुरो था आपका absent, मतलब यह unassigned है, absent इसकी कोज हुई नहीं अभी तक और हुई थी लेकिन इसको list से हटा दिया, तो 6 नमर का clotting factor हमेशा absent होता है लेकिन counting के इंदर यह still आएगा बात करें 7 नमर की तो 7 नमर होता है, उसको अपन बोलते है stable factor, उसको कह बोलते है stable बात करें 8 नमर clotting factor की उसको बोलते है anti-hemophilic, उसको क्या बोलते है anti-hemophilic 9 नमर को बोलते है Christmas factor, उसको क्या बोलते है Christmas Christmas factor 10 नमर को बोलते है Stuart Prover Stuart Prover factor 11 नमर को बोलते हैं आपके plasma thromboplastin plasma thromboplastin 12 नमर को बोलते हैं Hegman factor नमर को बोलते हैं उसको बोलते है fibrin stabilizing factor उसको क्या बोलते हैं fibrin stabilizing factor देखिए हमने पड़े है 1st, 2nd, 3rd, 4th, 3rd, 6th, 7th, 8th, 9th, 9th, 11th, 11th, 13th अलगल इनके नमर होते है क्या के इनके नाम होते है नमर का fibrinogen prothrombin tissue thromboplastin calcium ना आपका लिबाय लो 6th नमर क्या होता है आपके absent होता है 7th नमर को बोलते है stable 8th को बोलते है anti-emophilic 9th को बोलते है Christmas factor 10th को बोलते है steward prover 11th को बोलते है आपके plasma thromboplastin 12th को बोलते है Hegman factor और 13th को बोलते है fibrin stabilizing factor अब जब हम clotting का cascade पढ़ेंगे clotting mechanism तो यह जो ultimately fibrinogen होता है ना फर्स नमर का यह ultimately connect होता आपका fibrin के अंदर तो उसके अंदर यह सारे roll play करते है कैसे इनका mechanism होता है वो अपन फर्दर पढ़ेंगे जब यह clotting mechanism पढ़ेंगे अब यह देखी एक छोटी से अपन बात करता है यहाँ पर मान लिजी यह अगर प्रो थ्रोंबीन है इसके डेफिसेंसी हो जाए यह absent हो जाए body के अंदर यह इसके डेफिसेंसी हो जाए तो एक बीमारी हो जाएगी उसको कहेंगे thrombophilia उसको क्या कहेंगे thrombophilia thrombophilia नाम की बीमारी एक bleeding disorder होता है blood का disorder होता है यह absent होता है आप अपन बात के एक important होता है आपका anti-hemophilic देखी anti-hemophilic एट नमर का clotting factor अगर anti-hemophilic इसके डेफिसेंसी होती है तो हमारी body के अंदर एक बीमारी हो जाएंगी उसको हम कहेंगे hemophilia बहुत ही important नाम की disease होती है उसको कहता है hemophilia एक bleeding disorder होता है और hemophilia basically तीन टाइप की hemophilia होता है hemophilia को अपन एक नाम से जानते है उसको कहता है royal disease royal disease है न royal disease और यह होता है एक hereditary disorder होता है hereditary मतलब यह genetic होता है देखे इसको royal disease क्यों कहते है क्योंकि जब hemophilia की खोज हुई थी तो सबसे पहले England की जो महारानी थी इना England की जो महारानी थी उसको यह disorder हुआ था मतलब उसके अंदर injury हुई थी और इसके blood का clotting नहीं जमा था और blood loss हुआ था तब जाके पता लगा कि उसको एक बिमारी है उसको कहता है hemophilia और तब से इसको नाम क्या दिया royal disease मतलब शाही बिमारी और hemophilia अलगर टाइपस के होता है hemophilia A, B, C अब देखे B और जो 11 नमर का फेक्टर है plasma thromboplastin जब ये नहीं होगा इसकी deficiency हो जाएगी तो बोलेंगे hemophilia C इसके अगर deficiency body के इंदर find out होती है तो उसको कहेंगे hemophilia C तो hemophilia की नाम की बिमारी होती है A, B और C तीन टाइप के होते हैं जिसके अंदर अलग अलग क्लोटिंग factor की deficiency होती है 8 तक क्लोटिंग है तो hemophilia A, 9 है तो B और 11 है तो C है तो ये हमने क्लोटिंग फेक्टर्स पढ़ें क्या क्या इनके नामस होते हैं क्या अब इनका रोल्स होगा वो अपन पढ़ेंगे जब क्लोटिंग की मेकनिजम पढ़ेंगे तो आई होप आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा अगर आपको समझ में आया है तो हम समझेंगे कि इस वीडियो की सार्थत्ता साबित होती है मिलते हैं अगले नेक्स वीडियो के अंदर तब तक के लिए जे हिन जे भारत धनिवाद